क्या पानी में ज्यादा देर तक रहने पर आपके हाथ भी हो जाते हैं ऐसे, जाने आखिर क्यों? गौर फरमाने की बात यह है कि पानी में ज्यादा लंबे समय तक रहने पर हमारी उंगलियों की त्वचा क्यों सिकुड़ जाती है? गर्मी के मौसम में तालाब या नदी या फिर समंदर में डुबकी लगाने का मजा ही कुछ और है। घर में भी हम इन दिनों लंबे समय तक नहाते रहते हैं। अक्सर बच्चों को हमने ऐसा करते अक्सर देखा होगा कि जब वे अपने हाथ को पानी से भरे टब या बाल्टी में डाले रहते हैं। अब गौर फरमाने की बात यह है कि पानी में ज्यादा लंबे समय तक रहने पर हमारी उंगलियों की त्वचा क्यों सिकुड़ जाती है? कभी न कभी हम सभी ने ऐसा होते हुए देखा होगा कि पानी में हमारी उंगलियां सिकुड़ने लगती है। क्या आपने कभी इस बात को जानने की कोशिश की है ऐसा क्यों होता है? पानी में उंगलियां इसलिए सिकुड़ जाती है क्योंकि इससे पानी के अंदर किसी भी चीज़ को पकड़ने में आसानी होती है। किसी भी चीज़ पर हमारी ग्रिप अच्छी बनती है। जैसे ही पर्यावरण में परिवर्तन होता है हमारा शरीर उस अनुसार खुद को ढालने लगता है ताकि हम अच्छे से सर्वाइव कर सकें। यह एक विकासवादी प्रतिक्रिया है जो कि नर्वस सिस्टम के कारण होता है। इस विषय पर कई शोध भी हो चुके हैं जिससे यह बात साबित हो गई है कि पानी में बहती हुई या डूबी हुई वस्तुओं को हम सूखी उंगलियों की तुलना में सिकुड़न वाली उंगलियों से 12 प्रतिशत तेजी से पकड़ सकते हैं। यानी गीली उंगलियों से हम ज़्यादा अच्छे तरीके से गीले वस्तुओं को उठा सकते हैं। पानी में ज़्यादा समय तक रहने से दिमाग से सिग्नल मिलता है तभी ऐसा होता है। हमारी त्वचा के अंदर मौजूद नसें सिकुड़ने लगती हैं जिससे रक्त का संचालन सही तरीके से नहीं हो पाता है और फलस्वरूप उंगलियां सिकुड़ने लगती हैं। अगर आपने कभी इस बात पर ध्यान नहीं दिया तो इसे घर पर भी ट्राई कर सकते हैं और बाकी लोगों को भी इस बारे में बता सकते हैं।